मुझे लगता है यानि हमें थोड़ा अध्यान करना चाहिए मुझे लगता है कि जो भी तीन तलाग के पक्षमे बाते करते हैं तीन तलाग की वकालत करते हैं ये वोट बेंग भूखे लोग मुस्लिम बेटियों के साथ बहुत बड़ा अन्याय कर रहे हैं अज़ा कुछ लोगों को लगता है कि पर ये तीन तलाग से तो सिर्फ महिलाओ कोई बात हो रही है तीन तलाग से जो नुक्सान होता है न वो सिर्फ बेटियों को होता ऐसा नहीं है उसका दारा उससे भी बड़ा है आप सोचिए बहुत ही अर्मानों के साथ बेटी को शादी करकर के ससुराल भेजा हो और आण दस साल के बाद तीन तलाग कह करके उसको कोई निकाल दे तो उस माबाप का क्या होगा जिसके घर में बेटी वापिस आती है उस भाई का क्या होगा वो भाई पिता सब उस बेटी की चिंता में इतने दुखी हो जाते हैं इसलिए तीन तलाग से सिरफ बेटीों को ही अन्याय होता है इतना नहीं पूरे परिवार तबा हो जाते हैं माता पिता भाई सब दुखी हो जाते हैं और देखिए दुनिया के अनेक मुस्लिम बहुल्य देश इसका इसलाम से समंध होता तो दुनिया का कोई मुस्लिम देश तीन तलाग खतम नहीं करता मुस्लिम बहुल्य देश जहां पूरी तरह इसलाम राज्य है वहां भी तिन तलाग बंद कर दिया है मैं परसों इजिप्त में था मिस्र में था मिस्र में इजिप्त में 90 परसंट से ज़्यादा सुनि मुस्लमान समाज है और इजिप्त में आज से 80-90 साल पहले तीन तलाग की प्रधा को समाप्त कर दिया हम से 90 साल पहले अगर तीन तलाग इसलाम का जरूरी यंग है तो पाकिस्तान में क्यों नहीं होता भाई अगर तीन तलाग इसलाम का जरूरी अंग है तो इंडोनेशिया में को नहीं होता अगर तीन तलाग इसलाम का जरूरी अंग है तो कतर, जॉर्डन, सीरिया, बंगलादेथ ये तो सारे मुसलिम बस्ती वाले देश है वहाँ पर उनको मन क्यों कर दिया मैं समझता हूँ कि मुसलमान बेटियों पर तीन तलाक का फंदा लटका कर कुछ लोग उन पर हमेशा अत्याचार करने की खुली छुट चाते हैं यही लोग तीन तलाक का समर्थन भी करते हैं और मैं जानता हूँ कि इसलिए ही मेरी मुसलिम बेटियां मैं जब भी जहां जाता हूँ वो भाजपा के साथ कड़ी रहती है, मोदी के साथ कड़ी रहती है पातियों भारत के मुसलमान भाई बेनों को भी ये समझना होगा कि कौन से राजनितिक दल उन्हें भड़का करके उनका फाइदा लेने के लिए उनको बरबाद कर रहे हैं आज कल हम देख रहे हैं कि यूनिपॉर्म सिविल कोर्ड के नाम पर ऐसे लोगों को भड़काने का काम हो रहा है आप मुझे बताईए एक घर में परिवार के एक सदसे के लिए एक कानून हो परिवार के दूसरे सदसे के लिए दूसरा कानून हो तो क्या वो गर चल पाएगा क्या कभी भी चल पाएगा क्या फिर ऐसी दोहरी व्यवस्ता से देश कैसे चल पाएगा हमें याद रखना है कि भारत के संविधान में भी नागरीकों के समान अधिकार की बात कही गई है बात कुम के समान अधिकार के सत्सक्टाफ भाएगा झाल झाल